मैं कुछ नाम गिनवा रहा हूँ, आपको ये बताना है कि इनके बीच समानता क्या है, कौन सा धागा इन सब को एक दूसरे से जोड़ता है समानता ये है कि ये सब भारत भक्त थे और ये सब जिस मशाल की रोशनी में स्वतंतरता के पत पर आगे बढ़े, उस मशाल का नाम था महर्शित दयानन सरस्वती नमस्कार, मैं हूँ मनोज मुंतशिर और आज मैं आपको उस जोति पुंज, उस युग पुरुष के बारे में बताऊंगा जिसे बाएं हाथ से लिखे हुए इतिहास में वो स्थान, वो मान नहीं मिला जो मिलना चाहिए था दुनिया को अपना सर्वस्त्रेष्ट दीजिए, आपके पास सर्वस्त्रेष्ट लोट कर आएगा आर्या वर्त, उठ, जाग, आगे बढ़, समय आ गया है नए युग में प्रवेश कर ये शब्द हैं भारत की महान रिशी परंपरा में जन्मे श्री मूल शंकर तिवारी के, जन्हें आज हम स्वामी द्यायनन सरस्वती के नाम से याद करते हैं स्वामी जी गुलाम भारत में जण में थे जब कमपनी सरकार अपने खजाने भरने के लिए भारत की असमिता और गौरों को दिन रात लूट रही थी अंग्रेज जानते थे कि भारत में आस्था, ग्यान और स्वाभिमान की जड़ें कितनी गहरी हैं उन्हें आभास था कि बिना संस्कृती की जड़ काटे भारत को जदा दिनों तक गुलाम बनाए रखना संभव नहीं होगा लौड मैकाले का वो कथन तो आपको याधी होगा भारतियों में हीन भावना भर दो, उन्हें विश्वास दिला दो कि उनकी संस्कृती पिछड़ी हुई है, परंपराएं और मान्यताएं खोखली है यहां तक कि भारतियों का पहनावा, उनका खान-पान, बोली भाषा सब चुद्र है उन्हें आगे बढ़ना है, तो अंग्रेजों के पचिन्नों पर चलना चाहिए, गोरी सरकार को अपना माई बाप समझना चाहिए भारत में एक ऐसी नसल पैदा करो, जो देखने में भारतिये हो, लेकिन अंदर अंग्रेजियत कूट कूट कर भरी हो अंग्रेजियत का यही अंधा मोह, इन्हें सदियों सदियों तक हमारा गुलाम बनाए रखेगा और भारत में बिटिश राज का सूर्य कभी अस्त नहीं होगा स्वामी दयानन सरस्वती, गोरी चमडी का ये काला धंदा समझ चुके थे उन्होंने उद्गोश किया वेदों की और लोटो और यहीं से बिटिश कॉंस्पिरेसी की धजियां उल्ली शुरू हो गई इसे भारत का दुरभागे कह लें या फिर तथा कथित बुद्ध जीवियों की कलुशित सोच जिन्होंने सेकुदर सेलेबस के नाम पर भगोले, अकबर, बाबर तो हमें बचपन से ही रटा दिये लेकिन स्वामी जी के विचारों से सदय उदूर रखा जब अंग्रेजी पढ़े हुए तमाम तथा कथित भारतिय बुद्ध जीवी अंग्रेजों को अपना मसीहा मानने लगे थे और अपनी जूटी शान बढ़ाने के लिए अंग्रेजों के पीछे दुम हिलाते फिरते थे महरशित दयानन सरस्वती हिंदी भाषा और महान भारतिय व्यदिक परंपरा का प्रचार निडर होकर किया करते थे यही कारण था कि फिरंगियों की भवें स्वामी जी पर सदय उतनी रहती थी दमनकारी अंग्रेजी राज में जब लोग अंग्रेजों के आगे आँख उठाने से डरते थे तब स्वामी जी खुल कर कहते थे कि भारत सिर्फ भारतियों के लिए है अंग्रेजों को यहां से जाना ही होगा स्वामी जी ने ही सबसे पहले स्वराश का नारा दिया था जिसे आगे चलकर श्री बाल गंगाधर तिलक ने जन वाक्य बना दिया मूल मंत्र बना दिया सरदार पटेल ने स्पष्ट शब्दों में कहा था भारत की स्वतंतरता की निव वास्तों में स्वामी द्यानन सरस्वती ने ही डाली थी सरकारी पाठिक्रमों ने हमें कभी बताया ही नहीं कि 1857 के स्वतंतरता संग्राम की योजना बनाने वाले अग्रणी लोगों में स्वामी द्यानन सरस्वती सबसे प्रमुख थे क्यूं नहीं बताया? ये तो आप भी चानते हैं ऐसे व्यक्ति को देश का हीरो कैसे बना दे जो वेदों का ग्याता हो और सनातन धर्में अटूट विश्वास रखता हो अगर स्वामी जी सेकुलर होते तो हमारे सिलेबस में उन्हें जगे ज़रूर मिल जाती खेर तब नहीं तो अब सही मैं और आप स्वामी जी सावरकर बाल गंगाधर तिलक जैसे महापुरुशों को अपने मन में अस्थान दे अपने बच्चों को उनकी कहानिया सुना कर बढ़ा करें तो वो दिन दूर नहीं जब पाठिकरम बदल दिये जाएंगे स्वामी जी का एक किस्सा सुनाता हूँ 1857 के आंदोलन से कुछ साल पहले एक दिन बिहार के महान सुतंता सेनानी बाबु कुमर सिंग ने स्वामी जी से शंका विक्त की स्वामी जी क्या हम इस आंदोलन में सफल हो पाएंगे स्वामी जी मुस्कराए और बड़ी विनम्रता से कहा कुमर भारत सव वर्षों में गुलाम हुआ है इसे सुतंत्र होने में भी लगभग इतना ही समय लगेगा कुमर सिंग ने पूछा स्वामी जी फिर हमारा ये आंदोलन इसका क्या होगा हम इतने प्राणों की आहुती क्या विर्थ में दे रहे हैं स्वामी जी ने कहा कुमर सुतंत्रता सस्ती नहीं मिलती अनेकों अनेक वर्षों तक असंख्य प्राणों की आहुती देनी होगी संघर्ष की एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना होगा हम तो बस वो शुरुवात कर रहे हैं जो आज तक किसी ने नहीं की कोई तो सूथ चुकाए, कोई तो जिम्मा ले उस इंखलाप का जो आज तक उधार सा है स्वामी जी जानते थे कि 1857 में विजय नहीं मिलेगी लेकिन बिगुल तो बजेगा, भारत वर्ष के प्राणों में कमपन तो होगा धर्ती डोलेगी तो और साहिब बहादुरों की चाती में धसी हुई हिंदुस्तानी गोलियां महरानी विक्टोरिया को डराएंगी तो ये भी क्या कम है स्वामी जी ने जो सो वर्षों की भविश्यमानी की थी वो सच हुई 1947 आते याते करंदेकारियों ने अंग्रेजों के पैरो तले से भारत की जमीन खीचली और लाग दिया उनका सामान बिटेन जाने वाले पानी के जहाज में एक बार स्वामी जी के मुलाकात ततकालीन गवर्णर जनरल लॉर्ड नौर्थब्रुक से हुई पावर के दंभ में चूर गवर्णर ने स्वामी जी से कहा ये अपने व्याख्यान की शुरुवात में आप जो इश्वर की स्तुती करते हैं क्या उसमें ये प्रार्तना भी शामिल है कि अंग्रेज सरकार का कल्यान हो गवर्णर के तेवर साफ बता रहे थे कि वो जवाब में क्या सुनना चाहता है और अगर उसके मन का उत्तर नहीं मिला तो पनिणाम कितने भयावा हो सकते हैं लेकिन स्वामी जी ठेरे भारत की रिशी परंपरा के अनुयाई असत्य कैसे बोलें स्वामी जी ने उत्तर दिया अंग्रेज सरकार के लिए प्रार्तना तो करता हूं गवर्णर साहब कि जितनी जल्दी हो सके भारत में अंग्रेजी राज का सर्वनाश हो जाए और हमें पूल स्वाधिनता प्रात हो गवर्णर साहब के कान सुन होगे उन्हें विश्वासी नहीं हुआ कि भारत का एक रिशी उनके हजारों मिलिटरी जनरल से ज्यादा निर्भीक हो सकता है निडर हो सकता है ये कहानिया आज मैंने आपको क्यों सुनाई क्योंकि जमाइका के महान दर्शनिक माक्स गर्वी ने कहा है पीपल विदाउट थे नॉलेज अफ देर पास्ट हिस्ट्री, ओरिजिन और कल्चर आट लाइक ट्री विदाउट रूट्स जो अपने एतिहास, अपनी उत्पत्ती और अपनी संस्कृती से अनभिग्य है वो व्यक्ती जड़हीन व्रक्ष से जादा और कुछ नहीं है हम भारतवासी तो सदैव से ही ग्यान गंगा में मशली की तरह तैरते और जीते आ रहे हैं लेकिन पिछले कुछ दशकों में हम पर अज्ञान थोप दिया गया हमें जल बिन मशली वाली दैनी स्थिती में पहुँचा दिया गया जो हुआ वो गलत था लेकिन इससे भी ज़ादा गलत होगा कि हम अपने अज्ञान को नियती मान कर सोईकार कर लें स्वामी जी कहते थे अज्ञानी होना गलत नहीं है अज्ञानी बने रहना गलत है इसलिए जागो भारतियों रहो चाहे जहां लेकिन अपनी संस्कृति अपने साहिति और अपनी महान विभूतियों पर सदय वो गर्व करते रहो आज परमादरणी स्वामी द्यानन सरस्वती जी की जैनती है सोशल मीडिया पर पोस्ट करें यारों दोस्तों से इसकी चर्चा करें घर परिवार में बच्चों को बताएं कि आज का दिन कितना शुब है और क्यों शुब है हम अपने महानाईकों को जीवित रखेंगे तभी हमारा भारत जीवित और जागरत रहेगा आपने एतने धैरी से मुझे सुना अभार